हरार महादेव जय भूलेनाद नमस्कार मैं शार्ना पाड़े मागदर सिंतियाफ का स्वागत करती हूं दोस्तों मैं बात करने वाले हूं आज सो मौर्ट के अश्टमी के बारे में जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यह दुरलब मौका होता है दोस्तों यह दुरलब संजोग हम महा शुरात्री से पहले मिल रहा है ऐसे में सिव भक्तों के लिए बहुत जरूरी है कुछ महत्वपुन कारे कर लेना क्योंकि दोस्तों कल्यूग है और सभी अपने अनुसार परिचान है किसी को कोई दिक्कत है किसी को कोई शमस्यार तो क्या और कैसे करना है इन बातों पे साथ साथ सकंत पुरान में ही बताया गया है सो मुआर के दिन भगवान वैसे तो महादेव का ही दिन है चैद्रमा का दिन है इस दिन इनकी पोजा आराधना की जाती है और विसे इस तब बन जाता है जब इस दिन अश्टमी का तिथी पढ़ जा तो अश्टमी हो और उस दि करना है दोस्तों तो इसके बारे में आज एकदम विद्वत जानेंगी क्या और कैजे करना है आपको वीडियो पसंद आ रही है तो ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों तभी जाकर हमें भी खुब अच्छे से मोटिवेशन मिलता रह जरूरी नहीं है कि प्रतिदिन जो आराधना पूजन करते हैं केवल भाई करेंगे बहुत सारे प्रशनाते हैं उसमें यह भी होता है कि हम कभी नहीं जाते तो आज जा सकते हैं पूजा पार्ट में कोई दिन कोई समय नहीं देखा जाता है बिलकुल भी आप जा सकते हैं औ और जो सीव मंदिर जाने में असमर्थ हैं देखें जो आप अपने घर में जो सीव लिंग रखा है आपने वहां पे यह सारे उपाय कर सकते हैं क्योंकि सास्त्रों जो मैंने अभी बताया आपको जो हमारी धार्मिक गरंथने यह बहुत महत अपूर्ण चीज आपको बता रहे हूं वह पताते हैं कि आपके फोटो मुर्ति की पूजा लावप्रद नहीं होती है वैसे तो होगी लेकिन उतनी लावप्रद नहीं होती है क्य इसलिए कोई उपाय हो गया वहां करते हैं तो ज्यादा लाव होता है लेकिन आप घर में भी इसे कर सकते हैं सो मुर्ण की चार तारीक को है चार तारीक को आप समझ जल्दी जगेंगे जगने के बाद आप अपने जो ही काम है वह निप्टा लेजे यह ध्यान रखी कि जो पूजा का समय होता है वो सुभा सुभा होता है री के चार तारीक चार तारीत निपि आप पड़ी हैंलात कि पड़े मुझेज़ ऐसी आप चार नीप है खटमिति ती नौ बज़े तक चार तारिक को रहने वाली है ऐसे में सुर्योदे के समय अस्टमी तिथी मिल रही है तो पूरे दिन हम अस्टमी तिथी का जो है सुबह साम कभी भी पूजन और उपाय कर सकते हैं यह बात बिल्कुल हमारी स्पर्ष्ट हो गई अब पहला कौन सा उपाय करना है दोसं किसी भी मनोकामना पूर्ति के लिए आप परिशान है और रहू की सनी की दिक्कत है सनी के वज़से से बाधा आ रहा हर काम आपका नहीं पूरा हो रहा है और एक चीस और आप मोग कहते हैं कि बताए पहले कि हमारा मनुकामना पूरा होगा तो दोस्तों खुद के जीवन में बहुत बड़ा अनुभाव और आजमाया हुआ अब उपाया आपको अब बताने जारे हूं जिससे कर लेजेगा सो मुआर की अश्टमी है कल आप मंदिर जाएए और एक दीपक जला दिजे घी का या तिल के तिल का एक दीपक जला करके सिव मंदरी में बैठकर 11 बार सिव तांडव स्तोत्र का पार्ट करिए वैसे तो इस स्तोत्र का पार्ट जब में जुबानी याद होता है और तब हम करत के और इस पार्ट को करते हैं तो आप बैठकर की भले ही इस तरह से करेंगे आप देखेंगे कुछी देर में आपके रीड की हड़ी जो होती है वह सीधी होना सुरू हो जाता है यदि विधी विधान से कर दिया जाए तो सरीर में कंपन जैसी स्तितिया महसूस होती है यह ए अगले चार महीने के अंदर अंदर किसी की 40 दिन में भी पूर्ण होती है और किसी की चार महीने में भी पूर्ण होती है एक चीज आपको बता दो दोस्तों देखें यह सोसल मेडिया है लेकिन आप से बस इतना कह रहे हूं कि वह वह लोग आते हैं जिनके पहले सब्द में चीज होता है कि दिदी मेरा सब कुछ खतम हो गया मेरे पास कुछ नहीं है और ऐसा कुछ भी जीवन में है तो आप यह उपाय करके देखें करके देखें कि आपको जीवन में कितना ज्यादा लाब हो रहा है और 11 बार से उतांडव तोत्र का पार्ट करिए एक घी का दीपक जिन लोगों को अपनी किसी भी समस्या के लिए मुझसे मिलना हो तो आप जो है मुझसे मिल सकते हैं नंबर जो है मैं स्क्रेन पे डाल दूंगी मेरे डिस्कॉप्शन में भी नंबर होता है और दोसी चाहिए दोस्तों कि मैं पांच छे और साथ तारिक यह तीन दिन पांच और साथ को आप से जो है लाइब में जुड़ूंगी कब तो साड़े आड़ बजे रात को अब चलिए दूसरे उपाई की बात कर लेते हैं जो हर कोई अपने जीवन में आज का उपाई हर कोई कर सकता है अपनी समस्याओं से मुक्ति के लिए अब जिन लोगों के घर में ब कर दें हरुमान चालिशा के पार्ट से पहले अप जूद रख लेजिए द्यान रखी आपको आश्यरे लग रहा होगा कि देदी क्या बतारी है सीवलिंग के सामने बैठकर हनुमान चालिशा का पाट करा रहे हैं लेकिन ध्यान रखी हनुमान जी रुद्रा वतार है तो पर देखेंगे कि चार दिनों में आपके घर में पती पत्नी के वीज बच्चों के वीज किसी भी वीज लड़ाई जगड़े खतम हो जाते हैं या आप किसी भी मनोकामना पूर्ती के लिए ये सारे उपाय कर सकते हैं महादेव की कृपा से ये सारे उपाय बहुत अधिक प्र आप साम को चाहे तो अपने घर में सिव पुरार का पार्ट कर सकते हैं सिव सहस्त्र नामावली का पार्ट कर सकते हैं और चलिए अब ये तो सामाने चीज़े हैं अब मैं बताती हूँ एक विसेस और प्रयोग दोस्तों आज के दिन किसी भी बेल ब्रिक्ष के नीचे यानि क्योंकि सुबा नव बज़े तक रहेगी लेकिन सुर्योदय काल में अश्टमीत ही थी है तो पूरे दिन दाने तो कोई confusion मत करिएगा और आप जो है दीपक जला देजेगा दीपक जो है पांच घी का आप जलाएंगे और बेल ब्रिक्ष के नीचे जलाएंगे आज ध्यान स दोनों हातों से बेल ब्रिक्ष को सपर्स करेंगे और महादेव से अपनी कामना कहेंगे साक्षात कल्यूग में जो ये ब्रिक्ष है ना वो मनकामनाओं के पूर्ति के लिए और जीवन से कश्टों को दूर करने के लिए तो यह बहुत विसेश उपाय है सिवमंदर में भी आप चाहें तो दीपक जलाएं लेकिन हर कोई अगर ब्रिक्ष मिलता है उसके नीचे जरूर दीपक जलाएं देखे कहा जाता है ना कि यदी अपने जीवन में सफलता पाना है तो सबसे पहले हमें खुद को खुद को यह बताना पड़ेगा कि हम यह कर लेंगे दिकत क्या ह होती है इतनी सारे उपाये मैं बताती हूं अकसर जो है आप लोग उसको करते भी है लेकिन फिर वी कुछ लोगों का प्रेश्न रहेगा हमारी समस्या है उपाये बताएब आप लोगों से बार बार कहते हूं कि यह संबह नहीं हो पाता है कि चीजों को लिखा जाए इसलिए कहते हूं कि कमेंट में क्या लिखे मैं बता पाऊंगी क्या समझा पाऊंगी इसलिए जरूरी है दोस्तों कि आप भी लाब चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक भी मुझे करिए आपको पसंद आये तो और दूसरी चीज बता देती हूं दोस्तों कि किसी बहुत मजबूत है तगड़ी है न तो घर में ही आपका यह उपाय आपको असर करेगा और बहुत जादा यह उपाय प्रभावसाली हो जाते हैं यह सभी काम कर लेजएगा राहू के तू सनी से जुड़ी हुई पीड़ाओं से मुक्ति के लिए क्योंकि सनी की जब पीड़ आती है न तो एक समस्या और होती है सारी काम हमारे बिलंबित हो जाते हमें कुछ समझ में नहीं आता है कि हम कैसे और क्या जिन चीजों में समय नहीं लगना उधमें लगने लग जाता है तो यह महत्वपूर्ड उपाय है आप लोग कर लेजिएगा और चलिए दोस्तों आपसे किसी अन्य वीडियो में तब तक के लिए कमेंट बॉक्स में हरहर महादेव लिखना मत बोलिएगा धन्यवाद हरहर महादेव